स्टाइब को मैंने में इस वाजल वहाव यह वाचिंग मैं यूट्यूब चैनल हम क्लास शिक्स का मैथमेटिक्स कर रहे हैं यह क्लास शिक्स टैटल पेज है क्लास शिक्स न्यू कांटडाउं सेकेंड एन्डिशिन और एक्सरीस एट एक्क्षयर नमबर वन और नम्चस मोl它 यह रहे हैं आज हम इ Birds से कंटीनिव कर रहें खान्म है कि आए आद्यूशन है यह नीचे जों वर्डिंग दिया वह हैं मैं इसको ऐल्जबरी एक्ष्परेश exercise eight a question number three part one the sum of p and q answer हो जाएगा p plus q p or q का sum बस इतना सा है हमारे पास इसका answer आजाएगा p plus q the sum sum का मतलब plus p or q का sum तो p और q p plus q अपके पास आजाएगा इस ता से number two वो यह कह रहे हैं कि the difference of a and b when a is greater than b ठीक है तो इन्हें a और b का difference निकाले इन्हें minus करना है जबकि a b से बड़ा है जब a b से बड़ा है तो जाहर है b को a से minus कर देंगे तो हमारे पास आजाएगा a minus b ठीक है यानि the difference of a b a और b का difference निकालना है और इसमें वो कह रहे हैं कि a b से बड़ा है तो जाहर है बड़े से छोटे number को minus किया जाता है तो a से हम b को minus कर देंगे इस तरह से part three हमारे पास आ रहा है वो है two third of x added to two y two third two third यह देखे यह two third होता है two third of x यह पड़ा जाएगा two third of x added plus two y two y this is the answer तो तो थर्ड ओफ आक्स ओफ मल्टिप्लिकेशन आ जाएगी two third of x तो two three two upon three x added plus two two y two y के साथ तो कहते हैं कि two third of x को हमने two y के साथ aid करना है तो इसकर जो algebraic expression बन जाएगा वही हमारे पास आ जाएगा इस तरह से part four अगर हम कर लेते हैं तो वो यह कह रहे हैं कि the product of m and n added to their sum the product of m and n क्या है देखें यह m यह n यह product है product का बातलब multiplication the product of m n मतलब m multiplied by n इसको हम कहते हैं the product of m and n और आगे कह रहे हैं m and added to their sum added plus यह added to their sum यह m और n का sum m plus n यह bracket में डाद देजे तो यह हमारे दिखें यह the product of m and n added to the sum of m and n टेक हैं so the product of m and n added to their sum मतलब sum of m plus n तो यह part 4 part 5 the difference of 2p and 3q when 2p is less than 3q इसका है कि 3q बड़ा है 2p चोटा है तो 3q से हम 2p को minus करेंगे और वो यह कह रहे हैं कि the difference है तो minus करना तो minus करना ठीक है subtraction हो के लाता है और जो 3q बड़ा है तो 3q से minus हो जाएगा 2p 2p चोटा है तो जाहर है बड़े से हम चोटे को minus करेंगे तो यह difference of 3p and 2q हमारे पास आ जाएगा okay 3 times a added to 4 times b देखें spot 6 3 times 3 times a यह 3 times a क्या लाएगा added to 4 times b 3 times a added to 4 times b part 5 part 7 sorry part 6 यह part 7 हमारे पास आएगा part 7 the sum of m and the quotient of n divided by 2 the sum of m and the quotient of n divided by 2 यह इस तरह से हो जाएगा the sum of m यह m और sum का the quotient of n divided by 2 the quotient of n यह n divided by 2 यह पास आ जाएगा ठीक है यह the quotient of n divided by 2 का मतलब हमारे पास यह आ जाएगा ठीक है n upon 2 से जो quotient आएगा यह जहन में रख लें कि दो numbers को करहम में divide कर देते हैं जैसे यह वाली 3 divided देखें यह 3 divided by 2 तो यह 3 divided के लाता है यह 2 हमारे पास diviser के लाता है अज जब हम डिवाइड करें तो टू वन जा टू ठीक है 3 में से 2 वन आ रहा है तो यह one quotient के लाएगा यह वाला और यह remainder के लाता है यह divided, divisor, quotient और one remainder अब N और 2 का N divided by 2 से जो answer आएगा वो quotient के लाएगा तो हमने M को 8 करना है quotient of N divided by 2 से तो इससे हमारे पास यह answer आजाएगा part 8 हमारे पास आ रहा है the quotient of A and B when A is divided by B the quotient of A and B when A is divided by B यह question of A and B के लाता है जब A को B से डिवाइड किया जाएगा A is divided by B, यह, ठीक है divided by B, added to their product है यह एडिड़ तो दियर प्रॉड़क्ट A और B का प्रॉड़क्ट A और B मल्टिप्लिकेशन हो जाएगी so the quotient of A and B ही हो जाएगा एडिड़ प्लस हो जाएगा प्रॉड़क्ट आफ A B, A B आजाएगा A multiplied by B देखिया अगर numbers होते हैं जहेंदे रख लें two तो हमें multiplication का symbol लगाना होता है हमें क्यों लगाना होता है इसलिए कि अगर हम multiplication का symbol नहीं लगाते हैं तो यह number 23 बन जाएगा two multiplied by three नहीं होगा 23 बन जाएगा तो इसलिए symbol लगाने की जुरुत होती है यहाँ पे लेकिन A और B के अंदर हम नहीं लगाते हैं नहीं बनते हैं जैसे यहाँ पे two multiplied by three अलग चीज़ है इससे answer six आता है और 23 बिल्कों अलग चीज़ है अगर हम यह symbol नहीं लगा रहें तो यह number पे two multiplied by three की बज़ए 23 बन जाता है इसलिए हमें symbol लगाना जुरुरी होता है लेकिन अगर आपके पास कोई alphabet है A, B, C, D कोई इस तरह की चीज़ है तो उसमें multiplication symbol लगाने की जुरुरत नहीं होती आप लगा भी सकते हैं और ना लगाना चाहो तो भी कोई जुरुरत नहीं है तो यह part 8 the question of A and B when A is divided by B plus the product of A and B तो यह हमारे पास part 8 हो गया ठीक है part 9 हमारे पास है one third of X multiplied by the difference of X and Y and X is greater than Y देखिए one third of X क्या बन जाएगा हमारे पास ठीक है यह part 9 हमारे पास आ रहा है part 9 one third of X ठीक है number एक चीज is multiplied multiplication के रिए bracket लगाईए का यह और multiplication symbol भी लगा सकते है मैं bracket लगा जगा ज़ता हूँ आगे के रहें कि by the difference multiplied by the difference of X and Y जिसमें X greater है difference of X and Y क्या हो जाएगा कि X greater है तो X से Y minus हो जाएगा ठीक है यह difference of X and Y हो गया जिसमें X greater than Y है तो X minus Y तो देखिए one third of X multiplied by the difference of X and Y when X is greater than Y तो यह part 9 part 10 हमारे पास हो जाएगा जिसमें किया रहे है कि 3 4th of X देखिए 3 4th of X multiplied by the difference of 2P and 5Q when 2P is greater than 5Q टीक है तो multiplied by the difference of 2P and 5Q जहां पर 2P 5Q से less है तो 5Q minus 2P हो जाएगा तो 3 upon 4 of X multiplied by the difference of 2P and 5Q जहां पर 2P is less than 5Q है तो 5Q से 2P minus हो जाएगा तो 3 upon 4 of X multiplied by the difference of 2P and 5Q when 2P is less than 5Q तो यह हमारे पास इस तरीके से part 10 हो जाएगा ओके question number 4 हमारे पास आ रहा है question number 4 write down separately the terms of the following algebraic expression है ठीक है write down separately the terms of the following algebraic expression उसमें आपके पास देखें terms कितने part 1 के अंदर part 1 हम ले ले लेते हैं इसके अंदर एक आपके पास term A आ रहा है यह नहीं हमसको plus A भी लिख सकते हैं या A भी लिख सकते हैं दूसरा plus B आ रहा है यह प्लस लिख दीजिए चले प्लस A प्लस B और माइनस 2 C तीन terms आ रहा हैं ठीक है इस तरह से part 2 के अंदर एक माइनस 2 X Y आ रहा है माइनस 2 X Y आ रहा है माइनस 2 X Y Z सोरी माइनस 2 X Y Z आ रहा है दूसरा term माइनस 3 X Y यह terms के लाते हैं ठीक है इसके अदर त्री terms है 1 2 3 और जो चुटा है वो प्लस Z हैं यह हमारे पास तीन terms उसके अंदर हैं part 3 के अंदर कितने terms हैं ABC यह प्लस ABC प्लस लिखने के वैसे जरूरत नहीं होती क्योंकि प्लस का मतलब सिंबल नहोने का मतलब प्लस होता है ठीक है तो यह अगर आप प्लस A और B के साथ प्लस ना भी लगाएं तो कोई फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि सिंबल जब नहीं होगा तो इसका मतलब के वापस में प्लस हो रहें तो ABC आ रहें दूसरा 2FGH आ रहें तीसरा माइनस AF स्क्वेर आ रहें चोड़ा माँनसBG स्क्वेर आ रहें और तीसरा माइनसCH स्क्वेर स्वेर तो 1,2,3,4,5 एक ABC कॉमा दूसरा 2FGH आ रहें तीसरा माइनसAF है चोटा माइनस BG स्क्वेर है पांचो माइनस CH स्क्वेर है ये जो सिंबल होता है साइन जो होता है प्लस और माइनस का ये हमेशे कि लिए टर्म के लिफ्ट साइड पे होता है ये प्लस इसके साथ होगा ये माइनस इसके साथ होगा question number five हमारे पास है write down the algebraic expressions whose terms are given below देखे question number four का बिल्कुल उल्टा है question number four में क्या था question number four में algebraic expression given है a plus b minus two c एक algebraic expression है और इसके अंदर term plus a है plus b है और minus two c है यहां पी अच्छे दूसरे के अंदर जैसे minus two xy minus three xy minus three xy plus z एक algebraic expression है और इसके अंदर terms क्या है minus two xy z minus three xy और plus z यह इसके अंदर terms है अब जो question number five है इसमें terms given है और हमें क्या करना है algebraic expression निकालने तो बस दर्मियान से कॉमा हटाईएगा और जहां पे plus नहीं सेंबल नहीं है और पे plus लगाईए जैसे part a हमारे पास आएगा a minus three b plus four c बन जाएगा यह नजर आ रहा है यह a minus three b plus four c question number five के अंदर question number five part one ठीक है तो यह हो जाएगा a minus three b plus four c ठीक है तो से part two हो जाएगा part two हमारे पास आ जाएगा यह नजर आ रहे minus five a b c minus seven b c d plus three a b d तो यह हो जाएगा minus five a b c minus five a b c minus seven b c d कम हट आएगा minus seven b c d b c d और plus three अब साइन नहीं है तो इसका मतला से कम हट जाएगा plus लग जाएगा plus three a b d तो यह part two part three हमारे पास आ जाएगा उसमें जो एक्सप्रेशन है वो 3u है तो यह 3u और पिर minus one upon two g t minus one upon two g t कम हट जाएगा तो यह एक अलजब्री की एक्सप्रेशन बन जाएगा इसका पैलोज़ अलजब्री एक्सप्रेशन बेंदर है वो a minus three b plus four c r है दूसरा minus five a b c minus seven b c d plus three a b d और जो तर्ड है वो three u minus one upon two g g t एक्सराइज eight a थी next video का दर निशाद नाम एक्सराइज eight b continue करेंगे तेंक यू झाल झाल